अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। So welcome to my channel Hira Farhan. So जनाब, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ देगी स्टाइल chicken biryani की रेसिपी, जो हम बनाएंगे घर के मसाले में मेरे स्टाइल से। जिसके लिए हमने ले लिए हैं टमाटर, छः टमाटर बड़े, प्याज को फ्राई कर लिया है पहले ही हमने अपना टाइम बचाने के लिए। सो chicken हमने ले लिए एक किलो, चावल हमने ले लिए बासमती अच्छे वाले एक किलो चावल हमने आधे घंटे पहले ही भिगो दिए हैं। हरी मिर्चें, हरा धनिया, पुदीना, दही सब ले लिया है। अब हम अपना biryani का मसाला बनाते हैं। बादियान के फूल, बड़ी इलायची, काली मिर्च, लौंग, दालचीनी और ज़ीरा, ये सब निकाल लें एक जगह। दालचीनी, जायफल, लाल मिर्च दो चम्मच, पिसा गरम मसाला, साबुत धनिया दो चम्मच, गरम मसाला एक चम्मच, हल्दी, पिसी काली मिर्च, छोटी इलायची, फूड कलर, आलू बुखारा। सो ये हमारा biryani का मसाला रेडी है। तो हम नमक इसमें ऐड कर देते हैं अपने हिसाब से, मसाले के हिसाब से इसमें मैंने नमक ऐड किया है, क्योंकि चावल बॉईल करके डालेंगे तो चावल बॉईल करते हुए मैं अलग से नमक ऐड करूँगी। biryani के मसाले में मैंने नमक कम ही रखा है। biryani का मसाला रेडी है हमारा, आप लोग देख सकते हैं। इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आती है। आप लोग ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा घर के मसाले की। तो chicken हमने वॉश करके अच्छी तरह से रख लिया था पहले ही। अब इसके अंदर हम दही ऐड करेंगे। अच्छा, देग biryani बनाने का स्टाइल ये होता है कि chicken जो है पहले से मैरिनेट करके रखना पड़ता है। तो दही ऐड कर दिया है। जो फ्राई करके हमने प्याज रखी थी अपनी वो ऐड करेंगे, टमाटर ऐड करेंगे, अपना biryani मसाला ऐड करेंगे। आप लोग मिर्चें, नमक, सारी चीज़ें कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। अगर आप लोग ज़्यादा मिर्चें खाते हैं तो आप लोग ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे, पुदीना ऐड करेंगे, हरी मिर्च ऐड करेंगे, तो आप लोग देख सकते हैं इसमें मैं अब ऑयल ऐड कर रही हूँ। ऑयल भी मैंने टू स्पून लिया है, टू टेबल स्पून। तो अब इसे हम सारी चीज़ें ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मैरिनेट करेंगे। आप लोग देख सकते हैं मैं बहुत अच्छे से इसको मैरिनेट कर रही हूँ, इसको मिक्स करके। सो गाइस, आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो आप लोग देख सकते हैं अच्छे से ही मैरिनेट करने के लिए मैंने रख दिया है। मसाला इसमें लग चुका है। सो पतीला मैं रख चुकी हूँ चूल्हे पे। अब इसको हम पकाने के लिए रखते हैं। तो मैंने पानी इसके अंदर अभी ऐड नहीं किया है, ये पानी खुद ही छोड़ेगी। chicken, टमाटर, प्याज सब चीज़ें अपना पानी छोड़ती हैं। आप लोग देख सकते हैं मैंने इसमें पानी ऐड नहीं किया था, इसने खुद अपना पानी छोड़ा है। मसाला अलग होने लगा है, आप लोग देख सकते हैं मसाला अलग हो गया है, ऑयल ऊपर आ रहा है। तो पानी मैंने बॉयल करने के लिए चावल रख दिया था पहले से ही। तो चावल को भीगे हुए आधा घंटा हो चुका था, chicken भी मेरा गल चुका था। chicken biryani में इतना टाइम नहीं लगता क्योंकि chicken फ़ौरन ही गल जाती है। तो आप लोग देख सकते हैं मसाला रेडी है। सो अब पानी भी हल्का हल्का गर्म होना स्टार्ट हो रहा था। सो इसमें मैंने थोड़ा सा खड़ा गरम मसाला ऐड कर दिया था, उसकी खुशबू अच्छी आती है। नमक ऐड कर दिया है, पाँच चम्मच मैंने नमक ऐड किया था, टीस्पून। आप लोग अपने हिसाब से नमक ऐड कीजिएगा। हरी मिर्च पुदीना ऐड कर दें ऊपर से। चावल पुदीना हरी मिर्च ऐड करने के बाद चावलों में एक अलग टेस्ट आता है। तो अब मैंने अपने चावल ऐड कर दिए हैं। चावल मैंने अच्छा वाला बासमती लिया था, ये बात आप लोग याद रखिएगा। बॉयल चावल जब भी आप बनाएं अच्छा वाला चावल लें, वरना आपके चावल ख़राब हो जाएंगे। और जैसी पानी में जोश आने लगे, मतलब पानी में उबाल नहीं आए बट बबल्स स्टार्ट हो जाएं, तब चावल ऐड करें। सो आप लोग देख सकते हैं इसमें बबल्स आना स्टार्ट हो गए हैं। अच्छे से चावल मेरे बॉयल हो गए हैं। आप लोग देखिएगा, मैं दिखाती हूँ आप लोगों को। आप लोग देख सकते हैं ये गल चुके हैं, इसमें एक कनी बाकी है मगर। सो अब मैं इनको निथार लेती हूँ। स्ट्रेनर की मदद से मैं इसको निथार रही हूँ।
तो गाइस आप लोग मेरी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसका टेस्ट बिल्कुल देग की biryani का आता है, बहुत मज़े की बनती है ये biryani. आपके गेस्ट को बहुत पसंद आएगी, मेहमानों को बहुत पसंद आएगी biryani. वो पहचान ही नहीं पाएंगे कि आपने घर में बनाई है या बाज़ार से मंगवाई है। सो फूड कलर मैंने डाल के पानी को थोड़ा सा बॉयल कर लिया था, क्योंकि मुझे आलू काट के इसमें डालने थे। क्योंकि देग की biryani में जब फूड जब वो फूड कलर वाले पोटैटो नज़र आते हैं तो वो एक अलग से अच्छे लग रहे होते हैं, एक कलर कलर भी उनका प्यारा लग रहा होता है। सो इसलिए मैंने आलू भी काट लिए थे। सो अब हम अपना दम लगाना चावलों में स्टार्ट करते हैं, क्योंकि चावल मैं निथार चुकी थी। तो पहली तह जो मैं लगाऊंगी वो अपने चावल की लगाऊंगी। सबसे पहले मैंने अपनी चावल की तह लगा ली है नीचे, थोड़े से और चावल ऐड करेंगे। सो इसको अब हम इसमें अपना मसाला जो हमने रेडी करके रखा था वो ऐड करेंगे। बहुत ख्याल से, बहुत एहतियात से सारा मसाला जो मैंने निकाल के पहले ही रेडी करके रख लिया है वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। मसाले की आपको ऐसे लेयर लगानी है कि आपके वाइट चावल जो नीचे की लेयर लगाई है वो छुप जाए। सारा मसाला जो है मैंने अपना इसी में, इसी लेयर में, पहली लेयर में ही लगा दिया था। अगर आप लोगों की, आप अगर आप लोग दो किलो की या तीन किलो की चावल की biryani बनाते हैं तो आप उसमें दो लेयर लगा सकते हैं, मगर मैंने एक किलो की biryani बनाई थी तो मैं इसमें एक ही लेयर लगाई थी मैंने मसाले की। तो मसाला डालने के बाद मैंने ऊपर की चावल की भी लेयर लगा दी थी, उसके ऊपर से मैंने थोड़ा सा घी ऐड कर दिया था, क्योंकि जब भी आप बॉयल वाली biryani बनाएं तो उसमें ऊपर से घी ऐड करें, वरना चावल सूखे सूखे रहते हैं। तो उसके बाद मैंने ऊपर से पुदीना ऐड कर दिया था, और फिर फूड कलर ऐड कर दिया था और फिर केवड़ा ऐड कर दिया था। तो आप लोग इसका कलर देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा था, मुझे तो इसका कलर बहुत प्यारा लग रहा था। उसके बाद मैंने अपने जो आलू बॉयल करे थे फूड कलर डाल के उसके ऊपर से वो ऐड कर दिए थे चावलों में। तो आप लोग देख सकते हैं ये बिल्कुल देग की biryani लग रही थी, मुझे तो बिल्कुल देग की biryani लग रही थी। हम लोगों ने खाई थी, बहुत मज़े की biryani बनी थी, मेरी फैमिली को भी बहुत पसंद आई थी। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी। तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी, और सब्सक्राइब कर मत भूलिएगा। तो आप लोग देख सकते हैं मैंने अपनी लेयर लगाने के बाद दम लग चुका है मेरी biryani में। अब मैं आप लोगों को मिक्स करके दिखाती हूँ। खिले खिले बेहतरीन चावल बने हैं, बहुत खूबसूरत, बहुत मज़ेदार, बहुत प्यारी खुशबू आ रही थी चावलों में से, biryani में से। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।